अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? बहुत ही ज़बरदस्त फ्लॉलेस पार्लर सीक्रेट जो है वो आज रिवील होने वाला है। यहाँ हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त बेस, ठीक है। कुछ ऐसी चीज़ें जो कि पार्लर वाली आप लोगों के साथ नहीं शेयर करती, वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। यहाँ पे मेरे पास है टीवी स्टिक, 38 नंबर है और आइवरी है, ठीक है। जो कलर है चूज़ करना वो आपने अपनी मर्ज़ी से चूज़ करना है, ठीक है। इससे हम बनाएंगे ऐसी बेस जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, इससे कोई पिगमेंटेशन नहीं होगी आपके चेहरे पे, ठीक है। और आपके जो एक्नी स्कार्स और जो झाइयाँ हैं वो छुप जाएंगी और आपकी बेस भी ग्रे नहीं होगी। बहुत ज़बरदस्त बेस बनती है। सबसे पहले हमने थोड़ी सी टीवी स्टिक का जो ऊपर वाला पार्ट है उसको उतार लेना है। थोड़ी सी आप कोई भी लिक्विड फाउंडेशन ले लें जो आप यूज़ करते हैं, ठीक है। इसको आपने थोड़ा सा बस इसमें डालने हैं एक या दो कतरे। इसको आपने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। अब यहाँ बस मेरे पास है इंडियन पैक पैन के, ये काफ़ी मैंने यूज़ किया है, थोड़ा सा मेरा ब्रेक भी हो गया है। इसके बिल्कुल हमने एक या दो पार्ट लेने हैं और इस बेस में डालेंगे। ये ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत बेस्ट है और ड्राई स्किन वालों के लिए भी। और आपने देखा होगा कि जब भी वो पार्लर वाली को बेस बनाती हैं चेहरे पे तो वो एक बाउल के अंदर ही बना के लेके आती हैं। आज मैं वही जो सीक्रेट है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। थोड़ी सी सनस्क्रीन लेंगे आप, ठीक है, क्योंकि गर्मियों में ये होता है कि पसीना आ जाता है बहुत ज़्यादा, तो इससे जो है वो पसीना नहीं आएगा। थोड़ा सा प्राइमर लेंगे आप, इनको मिक्स करके हमने बहुत ही ज़बरदस्त बेस बनानी है जो कि पार्लर्स में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है और bride के लिए वो बहुत यूज़ करती हैं और बहुत शाइनी बेस बनती है। थोड़ा सा आप कोई भी जो लिक्विड शाइनर है वो आप ऐड कर लें इसमें। अब जब आप ये बेस लगाएंगे तो फिर आपको कोई और शाइनर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये डायरेक्टली अप्लाई हो जाएगी। थोड़ा सा एलोवेरा जूस और थोड़ा सा जो है आपने इसमें कोई भी जो सिल्वर हाइलाइटर है थोड़ा सा वो आप इसमें डाल लें, इससे आपकी बेस में एक शाइनिंग आएगी। बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और ये पार्लर्स में हमने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। वो ब्राइडल बेस भी इससे बनाती हैं और इतने इतने पैसे आपसे चार्ज करती हैं, ठीक है। और वो अपना ये सीक्रेट किसी को बताती नहीं है। और ये ब्राइडल बेस के लिए बहुत ही बेस्ट है। पार्टी मेकअप में आप हैवी ड्रेसेस के साथ इसको बना सकती हैं। ये सारी चीज़ें हमारे पास मौजूद होती हैं, लेकिन इसका ये फ़ायदा है इस बेस को लगाने का कि आपकी जो बेस है वो ना ही फटेगी और ना ही क्रैक होगी। ये देखें, अब मैं आपको इसके अप्लाई करके दिखा रही हूँ अपने हाथ पे। आप देखें कितनी ज़बरदस्त शाइनिंग है इसमें।
ठीक है। और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी कवरेज है। अगर आपकी छाइयाँ हैं तो वो भी इससे छुप जाएंगी। और हमने इसमें सनस्क्रीन डाली है, प्राइमर डाला है, इससे आपकी जो बेस है वो फटेगी भी नहीं। और अब एक आपने ड्राई स्पंज लेना है, यहाँ पे आपने वेट स्पंज नहीं लेना। फिर आपने इसकी ब्लेंडिंग करनी है। फिर आप देखिएगा आपकी बेस बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। और ये बहुत ही एक अच्छा जो सीक्रेट है पार्लर्स का वो मैं आपके साथ रिवील करने जा रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त बेस बनेगी, फ्लॉलेस बनेगी। और इसमें सबसे बड़ी बात कि इसमें शाइनिंग होगी, क्योंकि हमने इसमें हाइलाइटर का यूज़ किया है, जिससे आपकी बेस में बहुत ही शाइनिंग आएगी। और कोई नाइट फंक्शन है तो उसमें तो ये बहुत ही ज़बरदस्त लगेगी। brides के लिए बहुत अच्छी है, पार्टी मेकअप के लिए बहुत अच्छी है। ये देखें आप डिफरेंस दे सकते हैं। अगर हम इसके ऊपर पानी डालें तब भी ये हटेगी नहीं। बहुत ही ज़बरदस्त बेस है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।